नमस्कार दोस्तों, हमारी चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है दोस्तों, यदि आपने अभी तक हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारी चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा क्योंकि इसी के माध्यम से इंदु धर्म से जुड़ी हुई नई-नई जानकारिया आप तक पहुंसती रहेंगे आज हम बात करेंगे साल की पहले पुष्ययोग जो 13 जन्वरी को है अगर इस दिन मालक्समे की सही तरीके से पूजा की जाए तो पूरे साल आप खुधन की कभी कमी नहीं रहेगी तो सबसे पहले जानते हैं कि ये पुष्ययोग है क्या पुष्यय का अर्थ है पोशन करने वाला उर्जा वैशक्ति परदान करने वाला विद्वान इस योग को बहुती शुब और कल्यानकारी मानते हैं अगर इस दिन मा लक्समी की अच्छे से पूजा की जाए तो मा लक्समी की पूरे साल आप पर करपा बनी रहेगी तो आए जानते हैं कौन से हैं वो उपाई जो इस दिन करने से मा लक्समी खुश होती है सुबह लक्ष्मी मंदिर में जाएं और मा लक्ष्मी को कमल के फूल वे सफेद मिठाई अर्पित करें इससे धनलाब के योग बनते हैं लक्ष्मी पूजा में चांदी का सिक्का भी रखें और बाद में इस सिक्के को अपनी तिजोरे में रख दें ऐसा करने से तिजोरी आपकी पैसों से भरी रहे यह उपाई आप घर के मंदिर में भी कर सकते हैं इसके साथ साथ स्री अंतर की पूजा भी करें बाद में इसे अपने पूजा स्थान पर स्तापित कर दें इससे धनलाब की संभावना भी भड़ती है इस दिन चांदी से बनी लक्षमी गनेजी की मूर्ती अपनी तिजोरी में रख लें इनकी पूजा से घर में धनकी कभी भी कमी नहीं होगी इस दिन शाम को पीपल के पेड़ के पास पंच मुखी दीपक जिलाएं और मा लक्षमी से धनकी प्राथना करें यह भोती जमतकारी उपाए है माता लक्षमी के मंदिर में कमल गटे की माला अर्पित करें इस उपाए से मा लक्षमी बहुत जल्दी खुश होती है उमीद है दोस्तों आपको यह जानकारी अच्छी लगी होगी आपसे हमारा निवेधन है अगर जानकारी अच्छी लगी तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए धन्यवाद